नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा मीन राशि Rahu Change. मीन के लिए राहु चेंज होने वाला है। राशि की बात करेंगे मून साइन चंद्र कुंडली से कैसा आने वाला हिसाब रहेगा मीन राशि वालों के लिए। राहु का जो समय है 26 10 2023 को, 2023 को राहु जो ब्रह्मांड का सबसे अशुभ ग्रह माना जाता है, दानवी ग्रह माना जाता है, राक्षसी ग्रह माना जाता है, और वो अपनी राशि परिवर्तन करने वाले हैं। मेष राशि से निकलकर आपकी मीन राशि में भ्रमण अभी होने वाला है। तो यहां से राहु मीन में आएंगे 26 10 2023 को। देखिए यहां ऑलरेडी जो मीन राशि है वो साढ़े साती के प्रभाव में चल रही है। पहला पड़ाव, फर्स्ट पड़ाव आपका चालू है। ट्वेल्थ हाउस में शनि चल रहा है और अभी राहु भी यहां आएंगे चंद्र के ऊपर, आपके जन्म के चंद्र के ऊपर। देखिए सबसे पहले राहु की एक डेफिनेशन को समझना बहुत जरूरी है। राहु कैसा प्लैनेट्स है, क्या है, ये जो परिभ्रमण होने जा रहा है उससे पहले इसकी कुछ व्याख्या जाननी जरूरी है। राहु का जो प्रभाव है वो किस हिसाब से रहता है। देखिए राहु एक मायावी ग्रह है, बहुत ही मनोकामना इच्छा उसके अंदर भरी हुई है। वो बहुत प्रचंड उसका जो स्वभाव है, मतलब उसकी जो काया है, उसका जो कद है वो बहुत प्रचंड है, बहुत बड़ा है, कुछ भी कर सकता है, कुछ भी हासिल करने की वृत्ति रखता है। वो शाम दाम दंड भेद सब नीति अपना के उसको अपनी इच्छाओं को तृप्त करना है। ये राहु का परम एक जो उसकी विचारधारा है वो उसके ऊपर हमने बात की है। राहु साम दाम दंड भेद सब नीति को अपना के व्यक्ति को उसको हासिल करने की वृत्ति में लगा देता है। तो यहां चंद्र के ऊपर राहु भ्रमण होने वाला है। सबसे पहले जो आपकी राशि है वो गुरु प्रधान राशि गिनी जाती है। आपकी जो राशि का स्वामी है वो गुरु महाराज है और वो अपने शत्रु की राशि में अभी आ रहे हैं, क्योंकि राहु यहां गुरु से पटते नहीं है और साथ में यहां जन्म का चंद्र भी बैठा है और वो चंद्र आपके पंचम स्थान का स्वामी है, पंचमेश है।
तो अभी मीन राशि वालों को क्या-क्या सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है। देखिए, मैंने जैसे बताया, राहु दो अवस्था में काम करता है। एक तो व्यक्ति की इच्छाओं को खूब बढ़ा देता है, प्रचंड मात्रा में उसकी इच्छा बढ़ जाती है, वो कोई भी तरीके से वो अपनी इच्छाओं को तृप्त करने में व्यक्ति को लगा देता है, चाहे वो कैसी भी इच्छा हो, किस टाइप की भी हो, लेकिन उसको कैसे हासिल करना, चाहे समझो आपने कोई बंगला लेना है, गाड़ी लेना है, या कोई आपको डेजिग्नेशन प्राप्त करनी है, या आपको पैसे का लोभ आ गया, लालच आ गया, तो उसके लिए आप कोई भी हद तक जा सकते हो। तो ये वृत्ति अभी आपके मन में, चंद्र मतलब मन, मन का कारक जो है वो चंद्र होता है, और जैसा मन सोचता है वैसे ही वो दिमाग के ऊपर वो चीजों को डालता है। तो यहाँ चंद्र राहु के ऊपर है और एनिमीज की राशि है, गुरु की राशि है। तो यहाँ आपको बहुत ही सोच समझ के आगे बढ़ना है, कहीं आपको कोई बड़े स्कैंडल में फंसा सकता है, रुपयों से लगती चीजों में आपके साथ धोखेदारी हो सकती है, रुपयों से लगती चीजों में आप लालच में आ सकते हैं और आपको नहीं करने वाले काम भी आप कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ जैसे मैंने बताया, चंद्र मतलब मन, मन अपना राहु की पूरी पकड़ में अभी आप आ जाओगे तो आपको नहीं करने वाले काम भी ये आपके पास करा सकता है। ये मायावी है, आपको लालच देके फंसा सकता है। आपको पहले दिखाया जाएगा, फिर आप उसके अंदर प्रलोभन में आओगे और वो प्रलोभन में आके वो सीधा आपको दबोच के बदनामी अपयश भी दे सकता है। इसलिए आपको कोई भी, चाहे वो चीज है, चाहे वो पात्र से लगती चीजें हो, यहाँ मेन आपके हस्बैंड वाइफ के अंदर भी वाद विवाद बढ़ सकते हैं। आप कोई दूसरे पात्र की तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं, क्रश हो सकता है, और उसके अंदर आप अपनी फैमिली लाइफ को छोड़ के उसमें जा सकते हो, या आप अनमैरिड हो तो आपके जीवन में कोई ऐसा पात्र आ सकता है जिससे आपके लिए वो ही सर्वस्व है। आपको लगेगा बस यही मेरी दुनिया है, यही जन्नत है और इसके सिवा यही स्वर्ग है, उसके सिवा दूसरा मुझे कुछ दिख नहीं रहा है। और वो माया मोह में आपको फंसा के आपको बदनामी अपयश की ओर भी ले जा सकता है। इसलिए आपको बहुत सचेत रहना है, बहुत सतर्क रहना है, क्योंकि राशि के अंदर जब भी राहु महाराज आते हैं तो व्यक्ति की इच्छाओं बहुत बढ़ जाती है। राहु आपको एक हवा है, वो कोई प्लैनेट्स नहीं है। आप आकाश में देखोगे स्काई में तो आपको वो दिखेगा नहीं, खाली सात प्लैनेट्स ही ग्रह ही दिखेंगे, लेकिन ये दो ग्रह आपको नहीं दिखेंगे, राहु और केतु। इसलिए राहु एक माया है, मोह है, एक हवा है जो आपके लिए आपके जीवन में वो आती है, और वो हवा, वो माया, वो मोह, वो प्रपंच, वो ढोंग, वो चीज के अंदर आप फंस जाते हो और वो आपको पूरा बदनाम करके अपयश दे के आपको वहां से चला जाता है। इसलिए यहाँ पात्र से लगती चीजों के अंदर कोई भी, आप कोई भी धर्म को बिलोंग करते हैं तो दूसरा आपके जीवन में आ सकता है, दूसरे धर्म से रिलेटेड भी कोई व्यक्ति आ सकता है, कोई लेडीज या जेंट्स आ सकते हैं। तो यहाँ आपको सोच समझ के बहुत ही तकेदारी से आगे बढ़ना है। अपयश बदनामी का पूरा योग है। यहाँ कोई डराने वाला काम नहीं है, यहाँ कोई भय बताने वाला काम नहीं है, लेकिन एक्चुअल सिचुएशन जो है उसके ऊपर यहाँ बात होती है। क्योंकि चंद्र, जैसे मैंने बताया, अभी जो स्टूडेंट वर्ग है उसकी जो बुद्धि है वो भ्रमित हो सकती है। कोई प्यार, कोई क्रश या कोई लिव इन रिलेशन में आप जा सकते हो और वो मोह माया में फंस के आप अपने कैरियर को बर्बाद भी कर सकते हो। यहाँ ऐसे ग्रह अभी चलने वाले हैं, क्योंकि पंचम स्थान का स्वामी होता है विद्या का, और उसके ऊपर अभी राहु का भ्रमण होने वाला है। ऑलरेडी दो प्लैनेट्स आजू बाजू बैठे, एक तो शनि बैठा है और राहु भी आ जाएगा, तो चंद्र पूरा पीड़ित हो जाएगा पाप करते में। एक बचाव खाली यहाँ रहेगा, जब यहाँ से राहु निकल जाएंगे तो गुरु रहेंगे, लेकिन गुरु भी मई महीने में वृषभ में आ जाएंगे, तब बात अलग हो जाएगी। तो सिर्फ अकेला चंद्र यहाँ रह जाएगा, तो आप मानसिक अभी रोगी बन जाओगे, आपकी मानसिकता बहुत खराब हो जाएगी, आपके अंदर अननोन फियर आ जाएंगे, नहीं करने वाले काम आप कर बैठेंगे जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि मैंने ये काम कैसे कर दिया। इसलिए वक्त सबसे बड़ी चीज होती है। इंसान का वक्त खराब होता है तो सबसे पहले उसका दिमाग काम करना बंद हो जाता है, वो गलत दिशा में, गलत सोच में चला जाता है। इसलिए यहाँ राहु आपको माया मोह में लेके जाएगा, बहुत ऊपर तक लेके जाएगा और नीचे से सीढ़ी वो हटा देगा और ऊपर से आपको नीचे धड़ाम करके फेंक देगा, पूरी लाइफ कोलैप्स कर देगा आपकी। इसलिए यहाँ बहुत ही सोच समझ के ध्यान से आगे बढ़ना है, भगवान का नाम लेना है, ध्यान धरना है, दान पुण्य करना है। गुरु का राशि है आपकी तो गुरु को जितना बने उतना तेज कीजिए, राहु देव को नमन कीजिए, मोह माया से दूर रहिए, प्रपंच से ढोंग से दूर रहिए और बने उतना ध्यान भगवान के ऊपर लगाइए, धर्म ध्यान कीजिए, दान पुण्य कीजिए, चैरिटी कीजिए, उसमें ही आपका भला होगा। अच्छे रहो, बढ़िया रहो, खूब आगे बढ़ो।